नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Chak de Cricket में। मैं हूं दिव्यांशु शेखर। दोस्तों, घरेलू क्रिकेट टूर्नामेंट यानी विजय हजारे ट्रॉफी, ये 50 ओवर का टूर्नामेंट होता है और ये भारत का घरेलू टूर्नामेंट है। इसमें हर दिन युवा खिलाड़ी शानदार प्रदर्शन करते हुए रिकॉर्ड बना रहे हैं। माना जा रहा है कि इस टूर्नामेंट में शानदार प्रदर्शन करने वाले कुछ युवाओं को दक्षिण अफ्रीका यानी South Africa के खिलाफ वनडे टीम में मौका दिया जा सकता है। अभी वनडे टीम का ऐलान नहीं हुआ है, सिर्फ टेस्ट टीम का ऐलान हुआ है और टेस्ट की टीम जो है वो South Africa पहुंच भी चुकी है। तो BCCI अगले कुछ दिनों में अफ्रीकी दौरे के लिए वनडे टीम का ऐलान भी कर सकती है। ऐसे में भारतीय क्रिकेट बोर्ड की नज़र इस विजय हजारे ट्रॉफी में बेहतरीन प्रदर्शन करने वाले कुछ बेहतरीन खिलाड़ियों पर भी रहेगी। आज इस वीडियो में हम आपको इस टूर्नामेंट में अब तक सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले चार खिलाड़ियों के बारे में बताएंगे। सबसे पहला नाम है ऋतुराज गायकवाड़ का। इन्हें तो आप जानते ही हैं, चेन्नई सुपर किंग्स 2021 आईपीएल में चैंपियन बनी थी और इस खिलाड़ी का अहम योगदान रहा था चेन्नई को चैंपियन बनाने में। टूर्नामेंट में सबसे अधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़ ही थे और ऑरेंज कैप होल्डर भी ऋतुराज गायकवाड़ ही थे। महाराष्ट्र की तरफ से विजय हजारे ट्रॉफी में हिस्सा लेने वाले युवा खिलाड़ी ऋतुराज गायकवाड़ ने अब तक इस टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं। गायकवाड़ ने पांच मुकाबले खेले हैं जिसमें चार शतकों की मदद से कुल 606 रन बनाए हैं उन्होंने। वे अब तक इस टूर्नामेंट में इक्यावन चौके और 19 छक्के लगा चुके हैं। तमाम दिग्गजों की माने तो दक्षिण अफ्रीका दौरे पर वनडे टीम में गायकवाड़ को जगह मिलनी लगभग तय है। दूसरा नाम है मनन वोरा का। इस घरेलू टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में चंडीगढ़ टीम के मनन वोरा दूसरे नंबर पर हैं। वोरा ने पांच मैचों में दो शतक और दो अर्धशतकों की बदौलत तीन सौ उन्यासी रन बनाए हैं। इस दौरान उनका स्ट्राइक रेट चौरानवे का रहा। वोरा आईपीएल में भी अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर चुके हैं। तीसरा नाम है के एस भरत का। इन्हें आप अभी हाल ही में न्यूजीलैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज में जब रिद्धिमान साहा चोटिल होकर बाहर थे तब वो कीपिंग कर रहे थे और उन्होंने कीपिंग से भी काफ़ी प्रभावित किया था और आईपीएल में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की तरफ से खेलते हुए उन्होंने कमाल की बल्लेबाजी करी थी। आंध्र प्रदेश के सलामी बल्लेबाज के एस भरत भी इन दिनों बढ़िया फॉर्म में नजर आ रहे हैं और अपने बेहतरीन प्रदर्शन से दक्षिण अफ्रीका दौरे के लिए दावा ठोक रहे हैं। भरत ने अब तक विजय हजारे ट्रॉफी में पांच मैच खेले हैं और इन्होंने भी दो शतकों की मदद से 370 रन बनाए हैं। चौथा नाम है वेंकटेश अय्यर का। वेंकटेश अय्यर को तो आप सभी जानते ही हैं, कोलकाता की तरफ से इन्होंने कमाल की बल्लेबाजी करी थी और गेंदबाजी भी करी थी। ये कोलकाता की तरफ से आईपीएल में ओपनिंग बल्लेबाजी कर रहे थे और आप सभी ने इनका प्रदर्शन देखा ही है। मध्य प्रदेश के ऑलराउंडर वेंकटेश अय्यर भी विजय हजारे ट्रॉफी में अपने प्रदर्शन की वजह से सुर्खियों में हैं। उन्होंने गेंद और बल्ले से इस टूर्नामेंट में धमाल मचाया हुआ है। अब तक उन्होंने पांच मैच खेले हैं जिसमें दो शतक और एक अर्धशतक की बदौलत तीन सौ उनचास रन बनाए हैं। उन्हें टीम इंडिया में हार्दिक पांड्या के विकल्प के रूप में देखा जा रहा है। तो ये थे ऐसे चार खिलाड़ी जिन्होंने इस बार भारत के घरेलू 50 ओवर टूर्नामेंट यानी विजय हजारे ट्रॉफी में अपने बल्ले से कमाल का प्रदर्शन किया है और ये सभी सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाजों में से हैं। तो आप इनमें से कौन से खिलाड़ी को पसंद करते हैं सबसे ज़्यादा, कमेंट करके हमें बताएं। अभी के लिए इतना ही। क्रिकेट से जुड़ी तमाम ऐसी छोटी बड़ी खबरों और रिकॉर्ड्स के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल Chak de Cricket. धन्यवाद।